दोस्तों, आज हम लोग देखने जा रहे हैं नवकार सिटी का phase four. Navkar group Naigaon east में फेमस है और उनके, उन्होंने ऑलरेडी तीन फेज़ कंप्लीट कर दिए हैं और ये उनका फेज़ नंबर फोर है which is near to the phase number two. आप यहाँ पे देख रहे हैं जो नवकार का अभी फेज़ फोर है वो दो बिल्डिंग्स है। एक है नवकार एम्पायर जो ये स्थान पे फोर लेन रोड के बाजू में आने वाला है, और दूसरा है नवकार ब्लोसम जो कि उनकी जो एग्जिस्टिंग बिल्डिंग है फेज़ टू की उसके उस पार आने वाला है, जैसे कि आप अभी मैप में देख सकते हैं। ये जो लोकेशन है बहुत ही प्रीमियम लोकेशन है, क्योंकि दोनों ही बाउंड्री वो दोनों रोड से टच हो रही है, जो बहुत ही बिजीएस्ट रोड होंगे आने वाले दो से तीन साल पे। अभी हम लोग ऑन साइट लोकेशन देखते हैं। यहाँ पे नवकार ने अपना सेल्स ऑफिस बनाया हुआ है, जो कि ये प्रोजेक्ट के लेफ्ट हैंड साइड जो दोनों रोड के क्रॉस बाउंड्री है वहाँ पे है। और ये जो ब्लू कलर्स के आपको होर्डिंग्स दिख रहे हैं सामने लाइन बाय लाइन, बस जस्ट उसके पीछे रोड साइड नवकार एम्पायर आने वाला है। आइए अभी प्रोजेक्ट मॉडल एंड एमिनिटीज़ देख लेते हैं। ये जो बिल्डिंग है वो है नवकार एम्पायर, जो फोर लेन रोड के साइड है, और ये जो दूसरा रोड है टुवर्ड्स डॉन बॉस्को स्कूल जाता है। तो ये जो प्रीमियम लोकेशन है, because इसका एंट्री और एग्जिट दोनों ही फोर लेन रोड पे गिरेगा। एंड अभी आप पीछे की साइड देख रहे हैं जो नीचे का स्ट्रक्चर है which is an existing building, and जो लेफ्ट हैंड साइड में है वो है नवकार ब्लोजम, और ब्लोजम के साइड में पार्किंग टावर के बाजू वाला जो बिल्डिंग है वो है नवकार इलाइट। अभी नवकार इलाइट का जो पोजीशन है वो दिसंबर 24 है, एंड ब्लोजम और एम्पायर का जो पोजीशन है वो दिसंबर 25 कहा जा रहा है। प्रोजेक्ट का सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है वो है पार्किंग टावर्स, क्योंकि आज की तारीख में पार्किंग की प्रॉपर फैसिलिटी नहीं रहेगी तो कस्टमर्स को बहुत परेशानी होती है। अभी ये जो बीच में आपको वाइट ब्लैंक स्पेस दिख रही है वो जो जगह है वो ऑलरेडी फ्यूचर प्रोजेक्ट्स के लिए उन्होंने अलोकेट करके रखी है, और द सेम वे पीछे की ये एक छोटी सी जो वाइट जगह है वो भी उन्होंने अपकमिंग प्रोजेक्ट्स के लिए अलोकेट की हुई है। अभी हम लोग देख लेते हैं Navkar blossom, elite and empire, वो तीनों की जो एमिनिटीज़ है उसमें से जो ज़्यादातर मतलब कुछ एमिनिटीज़ हम बोल सकते हैं नीचे की साइड है एम्पायर में, एंड बाकी जो एमिनिटीज़ है वो रूफटॉप पे दी है। तो आइए हम लोग आपको दिखाते हैं कि रूफटॉप में एमिनिटीज़ का कैसे उन्होंने अरेंजमेंट किया हुआ है। और ये जो एमिनिटीज़ है उसके साथ उन्होंने रूफटॉप के जो वाटर टैंक्स रहते हैं उस पर सोलार की भी व्यवस्था की हुई है। तो अभी आप जो देख रहे हो वो है एम्पायर की एमिनिटीज़, क्योंकि Empire is a long building, सारी विंग्स कनेक्टेड रहेगी, आपको एक बड़ा सा स्पेस मिलेगा। जबकि इलाइट एक इंडिविजुअल हो जाएगा और जो ब्लोजम है वो एक दो बिल्डिंग बना के उसका भी एक कंबाइन अगर आपको एक लंबा सा ट्रैक मिलेगा।
और अभी ये जो है एग्जिस्टिंग बिल्डिंग की एम्यूनिटीज़ जो आपको सामने दिख रही है और यहाँ पे नीचे अभी हम लोग देखेंगे कि एम्पायर का जो बैक साइड है वहाँ पे नीचे उन्होंने फर्स्ट फ्लोर पे swimming pool and club house बनाया हुआ है एंड जो अनदर साइड है वहाँ पे उन्होंने गार्डन काइंड ऑफ थिंग एक एम्यूनिटीज़ बनाई है जिसको यूटिलाइज कर सकते हैं एम्पायर के रेसिडेंशियल्स। और एक सबसे अच्छी बात बोलूँ तो ये जो इंटरनल सारी रोड है वो सोसाइटी वाइज शायद गेटिंग इन लोग ने अलग की है, but those are interconnected to each other. तो यहाँ पे आप अगर देख सकते हैं कि आपको अगर ये रोड पे एग्जिट लेनी है या वो रोड पे एग्जिट लेनी है तो दोनों ही रोड पे एग्जिट लेने में आपको कोई दिक्कत नहीं होगी और आपके लिए इजी भी हो जाएगा। ये प्रोजेक्ट प्रीमियम लोकेशन पे होने के बावजूद भी अगर आप इनकी कॉस्टिंग देखोगे तो वो बहुत ही अफोर्डेबल है किसी आम आदमी के लिए। तो मैं आपको इन तीनों ही बिल्डिंग्स की कॉस्टिंग और स्लैब वाइज डिस्ट्रीब्यूशन दिखाता हूँ। अगर इन केस आप ये प्रॉपरली नहीं पढ़ पाते हो तो आप वीडियो पॉज कर लीजिए और आराम से देख लीजिए। यहाँ पे वन बी एच के जो कि चालू होता है थर्टी फाइव लैख से एंड टू बी एच के जो चालू होता है फिफ्टी वन लैख से। डिफरेंट फ्लैट एरिया के हिसाब से प्राइस वेराइज होगा और इनका जो फ्लोर राइज है वो भी नॉमिनल है। और स्लैब वाइज डिस्ट्रीब्यूशन भी बहुत अच्छे से किया है, क्योंकि अगर दो तीन स्लैब के बाद अगर आपके पास कुछ पेमेंट का अरेंजमेंट है तो एक स्लैब आप खुद से भी भर सकते हो instead of taking a help from loan. दोस्तों मैं मानता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। आपके कोई सुझाव रहेंगे तो हमें कमेंट में दीजिए। Thank you so much for viewing और हमें सब्सक्राइब करना मत भूलिए ताकि हम आपके लिए और नए वीडियोस ला सकें। Thank you so much.